वो पास एक बड़ी खबर आपको बता दिए बीजेपी नेता संज़श शुक्ला ने बड़ा बैयान दे दिया है उन्होंने पत्र लिख दिया है प्रधान मंत्री मोदी को पत्र लिखा है बांगलादेश के हिंदू को बचाने की मांग की है अपने पत्र में उन्होंने बांगला देश के हिंदुओं को बचाने की मांग की है हिंदु नागरिकों की सुरक्ष की मांग उठाई है तो हिंदुओं पर हो रहे अत्याचार को लेकर अब उन्होंने पत्र लिख दिया है ये बड़ी खबर आपको बता दें कि बीजेपी नेता संजर शुकला ने प्रधान मंत्री मोधी को पत्र लिखा है और आपको बता दें कि संजर शुकला पहले कॉंग्रेस में हुआ करते थे लेकिन लोग सभाचुना के दौरान उन्होंने बीजेपी का दावन थाम दिया तो अब हिंदूओं पर हो रहे अत्याच्यार को लेकर उन्होंने पत्र लिख दिया है और प्रधान मंत्री मोधी को उन्होंने ये पत्र लिखा है तो आईए इस कबर पर मेरे सहयोगी पुनित विजेवर्गी मेरे साथ जोचुके हैं उनका रुक करते हैं पुनित अब प्रधान मंत्री मोधी से पत्र लिखा गया उनसे मांग की जा रही है तो कहीं न कहीं अपनी ही सरकार पर दवाब बनाया जा रहा है पुनित बिल्कुल देखिए जिस तरह के हालात बांगला देश में बने हुए है लगातार मांगे तो उठी रही है बीजेपी की तरफ से ये पहली बार शायद बांग उठी हो लेकिन बीजेपी की जो जुड़े वे संगटन है वो लगातार इस तरह की मांग करते रहे है कि भारत सरकार बांगला देश के हालातों पर अस्तक्षेप करे लेकिन अब पूर विदायक संजे शुकला ने खुलकर पत्र ही लिख दिया है वो भी पीम नरेंद मोदी के नाम की बांगला देश पर सर्जिकल स्ट्राइक किया जाए इस पत्र में ये भी जिक्र किया गया है कि जिस तरह के हालात बने हुए वहाँ पर हिंदू भाई बैनों पर जिस तरह से अत्याचार किये जा रहे है उसको लेकर भारत सरकार को गंबीर होना पड़ेगा क्योंकि भारत सरकार को पूरे विश्व में काफी सिर्यसली लिया जा रहा है पूरी दुनिया की नजर भारत सरकार पर रहती है इसे में प्रदान मंत्री नरेंद मोधी पर तो विशेशतोर पर नजर बनी ही हुई है तो उनी से यह उन्होंने निवेदन किया है इसके अलवा इसमें इस बात का भी जिक्र किया है जो कि सबसे खास है कि पाकिस्तान पर सर्जीकल स्ट्राइक की गई थी उसके बाद से कॉंग्रेस में थे तब तो यह सर्जिकल स्ट्रैक की बात को नहीं मान रहे थे